सो गाइस, पहले मैं बात करता हूं कि Income Tax डिपार्टमेंट के हिसाब से अगर आप कैश विड्रॉ करते हो 10 लाख से ज्यादा का एक फाइनेंशियल ईयर में, एक Saving Account से कर रहे हो या फिर मल्टीपल Saving Account से कर रहे हो, 10 लाख से ज्यादा का कैश विड्रॉ करते हो, तो उस केस में आपको income tax department notice issue कर सकता है, क्योंकि बैंक जो है सारे खातों की जानकारी देता है Income Tax डिपार्टमेंट को जिनमें से 10 लाख से ज्यादा का कैश विड्रॉ हुआ है एक साल के अंदर। अब मैं बात करता हूं लिमिट, यानी कि एक दिन में कितना कैश विड्रॉ कर सकते हैं Saving Account में, तो आप मैक्सिमम 2 लाख तक का कैश विड्रॉ कर सकते हैं Saving Account में। यह भी डिपेंड करेगा आपके बैंक टू बैंक पे। अगर मैं बात करूं cashwithdrawal एटीएम के थ्रू, तो गाइस ये आपका डिपेंड करेगा कि आपके पास Saving Account किस टाइप का है, डेबिट कार्ड आपके पास किस टाइप का है। जैसे लिमिट हमारी डेबिट कार्ड में क्या होती है, दस हजार रुपए पर डे से लेके आप 1 लाख रुपए पर डे तक का कैश विड्रॉ कर सकते हो एक दिन के अंदर। तो आपने ध्यान रखना है कि आप 10 लाख से ज्यादा का कैश विड्रॉ कर रहे हैं अपने Saving Account से, तो आपके पास वो पैसा आया कहां से, बेसिकली उसका सोर्स ऑफ इनकम क्या है, जो कि आपने अपनी Income Tax रिटर्न में जरूर दिखाना है। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल startroot fintech को फॉलो कर सकते हैं। वीडियोस को लाइक करें, share करें और चैनल को subscribe करें। Thank you.